गुड मॉर्निंग गाइज, आप सभी का स्वागत है सभी नर्सिंग कैंडिडेट का। राजस्थान से एक और आपके लिए nursing tutor की संविदा की कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी। जी हाँ दोस्तों, आई होप सभी अच्छे होंगे, सभी स्वस्थ होंगे। सर्दियों का मौसम चल रहा है और हम कोशिश कर रहे हैं कि इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आए कि आपकी जो बॉडी है वो यहाँ पर गर्म हो जाए। तो बात करेंगे यहाँ पर अपन आज की इस वीडियो में, आज के इस वीडियो सेशन में nursing tutor संविदा भर्ती। जी हाँ दोस्तों, जिला केकड़ी अजमेर से ये वैकेंसी रहने वाली है। पोस्ट है ठीक ठाक है और संविदा की भर्ती है। ऑफलाइन फॉर्म इसमें आपको जो है जमा करने होंगे और इसमें जो है बीएससी नर्सिंग, एमएससी नर्सिंग वाले अभ्यर्थी, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग वाले अभ्यर्थी अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी दोस्तों इसमें अच्छी खासी आपको दी गई है, तीस हज़ार छः सौ प्रति महीना इसमें आपको मिलेगी। पूरी नियम प्रक्रिया आपको बताने वाले हैं और पूरा डिटेल से, इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी आपको इस वैकेंसी के रिलेटेड आपको समझाएंगे। आपको सब सबसे पहले बता दूं, राजस्थान में हमारा एक सवाल है आपसे, राजस्थान में जो अपने गवर्नमेंट अधिकारी होते हैं, गवर्नमेंट सर्विस वाले जो लोग होते हैं, उनकी आयु कितनी होती है, रिटायरमेंट आयु? आप बताना कमेंट करके। आई थिंक साठ साल है ना, साठ साल इसमें आपकी रिटायरमेंट आयु रहती है। तो चलिए अब बात करते हैं अपन इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर अपन देखेंगे राजकीय मॉडल नर्सिंग संस्थान, centre for excellence for midwifery Kekri. जी हाँ दोस्तों, ये वही केकड़ी है जो जिला अजमेर से जो है अलग हुआ था। अभी केकड़ी एक अलग से सिटी है राजस्थान में, आपको पता होगा सत्रह मार्च दो हज़ार तेईस को अजमेर से अलग होकर बना था जिला केकड़ी। अजमेर से लगभग यह अठहत्तर किलोमीटर दूर पड़ता है, है ना। केकड़ी जिसका प्राचीन नाम कंकवती नगर भी है, आपको पता होगा। यहाँ पर अपने केकड़ाधीश बालाजी के नाम पे जो है इसका नाम पड़ा था केकड़ी का। चलिए ये सब छोड़िए, इसमें आगे चलते हैं अपन। यहाँ पर क्रमांक नंबर सिक्स फोर नाइन है और ये जो दोस्तों नोटिफिकेशन है इक्कीस तारीख का नोटिफिकेशन है। यहाँ पर आपको जीमेल भी दिया गया है, जिसकी सुविधा के माध्यम से आप यहाँ पर कुछ आपके सवाल हो, जवाब हो तो आप जीमेल इनको कर सकते हो। राजस्थान गवर्नमेंट की तरफ से वैकेंसी निकाली है, विस्तृत विज्ञप्ति इन्होंने निकाली है। इसके आवेदन, इसकी विज्ञप्ति आपको हमारे दोस्तों TELEGRAM ग्रुप से यहाँ पर मिल जाएगी। कहाँ से मिलेगी? TELEGRAM ग्रुप से, तो ज्वाइन जरूर कीजिएगा। ये हमने जर्मनी का यहाँ पर डाल दिया है वैकेंसी का पीडीएफ, जर्मनी का और जापान का, इसके लिंक भी डाल दिए है हमने हमारे टेलीग्राम पर। हमारे WhatsApp चैनल पर भी हमने सभी कुछ चीज़ें यहाँ पर डाल दी है, तो दोनों आपको ज्वाइन करना है। लिंक आपको हमारे वीडियो के नीचे मिलेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, वीडियो को शेयर करके ये सब्सक्राइब का बटन दबा लेना भैया। राजस्थान से हो, नर्सिंग कर रखी है, चाहे पैरामेडिकल वाले हो, जीएनएम वाले हो, बीएससी वाले हो, पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग वाले हो, तो ये सब्सक्राइब का बटन दबा दो। लाल हो या काला हो, इसको वाइट करना है अपन को। क्या करना है? वाइट करना है। ओके, तो ये देखिए विस्तृत विज्ञप्ति आपके सामने है और इसमें जो बताई गई है चीज़ें वो आपके सामने है। संस्थान में संचालित विभिन्न पाठ्यक्रमों, दोस्तों इस वैकेंसी को लेकर काफ़ी जो है यहाँ पे भ्रम चल रहे हैं, काफ़ी यहाँ पर कुछ जो है अपने मिथ्ये चल रहे हैं। मैं उन सभी चीज़ों को यहाँ पर आपके सामने सोल आउट कर दूंगा। संस्थान में संचालित विभिन्न पाठ्यक्रमों बीएससी नर्सिंग, जीएनएम, एएनएम में अध्यापन कर, कार्य हेतु इनको पढ़ाना पड़ेगा। किस क्या कार्य करना है, ये बीएससी नर्सिंग वालों को, जीएनएम वालों को, एएनएम महिलाओं को, इनको जो है इनके कोर्सेज जो चलते हैं, डिप्लोमा डिग्री जो चलती है, इनको पढ़ाना है। इसके लिए वैकेंसी निकाली है। तो इस कार्य हेतु यहाँ पर nursing tutor के पद पर संविदा पर, कहाँ पे? संविदा पर, nursing tutor संविदा पर राजस्थान सिविल सेवा पेंशन नियम उन्नीस सौ छियासठ के नियम एक सौ चौंसठ ए के प्रावधान के अंतर्गत योग्यदारी सेवानिवृत्त कार्मिकों से ऑफलाइन यहाँ पर कौन कैसे आवेदन आमंत्रित किए गए, ऑफलाइन, ऑनलाइन नहीं बनना, इसमें आपको ऑफलाइन जो है आवेदन जमा कराने हैं। कहाँ पे जमा कराने हैं ये देखिए, नीचे पूरा एड्रेस दिया गया है। ये देखिए, कार्यालय प्रधानाचार्य राजकीय मॉडल नर्सिंग संस्थान एवं centre for excellence for midwifery Kekri, new Jaipur Ajmer bypass Naiki Kekri जिला, यानी केकड़ी जिले में आपको इस स्थान पर जाना है। और यहाँ पर आपको जो दिनांक डेट दी गई है वो दस तारीख दी गई है, दस दिसंबर। मतलब आवेदन आपको में आवश्यक दस्तावेज, आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स है, मार्कशीट है, आधार कार्ड, आपके जो मूल निवासी जाति वाति सब कुछ लेके आपको दस तारीख के पहले पहले यहाँ पर आपको डाक के माध्यम से या खुद जाकर यहाँ पर आपको जमा करवाना होगा। निर्धारित तिथि के बाद प्राप्त होने वाले आवेदन पत्र पर यहाँ पर विचार नहीं किया जाएगा। तो आप दस तारीख के पहले, दस दिसंबर के पहले भैया अपने डॉक्यूमेंट जमा करा देना, है ना, ये चीज़ें हैं। तो इसमें एक चीज़ मैं आपको दिखा दूँ, सबसे पहले इसमें देखिए आपका काफ़ी सारा सवाल है, सर मैं फ्रेशर हूँ, सर मैंने जीएनएम कर रखी है, बीएससी नर्सिंग कर रखी है, मैं फ्रेशर हूँ, या मेरे पास एक साल का अनुभव है, या फिर मैं पढ़ा रहा हूँ, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ, कैसे अप्लाई करें। सुनिए ध्यान से, इसमें आपका जो पद नाम है वो nursing tutor है। कुल पद सोलह पोस्ट आपको दी गई है। एमएससी नर्सिंग और बीएससी नर्सिंग दोनों ही अभ्यर्थियों इसमें अप्लाई कर सकते हैं और समेकित मासिक मानदेय मिलेगा। दो चीज़ें इसमें आपको ध्यान रखना जरूरी है, जिसको मैं आपको यहाँ पर समझाने जा रहा हूँ। अब समेकित और दूसरा सेवानिवृत्त कार्मिक, क्या समेकित और सेवानिवृत्त कार्मिक, इसमें मैंने आपको बता दिया nursing tutor है ना, पद नाम, पोस्ट नेम, सोलह पोस्ट है, एमएससी नर्सिंग, बीएससी नर्सिंग, या फिर मान लीजिए आप पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग हो तो भी इसमें अप्लाई कर सकते हो, तीस हज़ार छः सौ सैलरी मिलेगी। लेकिन इसमें एक चीज़ ये है दोस्तों, तीन शब्द इसमें चीज़ दे रखी है, पुनः नियुक्ति, सेवानिवृत्त कार्मिक और दूसरा समेकित। समेकित यानी होता है आपको इसमें साप्ताहिक या मासिक मानदेय मिलेगा, ठीक है। साप्ताहिक या मासिक मानदेय के अकॉर्डिंग इसमें आपको सैलरी मिलने वाली है। वैसे इसे मासिक दिया गया है तो समेकित का मतलब होता है कि आपको मासिक मानदेय आपको इसमें मिलने वाला है। और दूसरा, इस वैकेंसी में वो ही अप्लाई कर सकता है जो रिटायर हो चुका है नर्सिंग ऑफिसर। ध्यान रखना, सेवानिवृत्त लिखा गया है, सेवानिवृत्त कार्मिक है ना, मतलब जो रिटायर हो चुका है, जो सेवा से निवृत्त हो चुका है। मान लीजिए मैं आपको दिखा देता हूँ, कोई नर्सिंग ऑफिसर है, है ना, वो, सम, वो अपने गवर्नमेंट था, क्या था, गवर्नमेंट था। अब उस वो उसने अपनी नर्सिंग ऑफिसर है, चाहे जीएनएम वाला हो या बीएससी नर्सिंग वाला हो, है ना, या एमएससी नर्सिंग वाला हो, हालांकि इसमें एमएससी और बीएससी मांगे हैं तो ये जीएनएम हटा दो, ठीक है। तो नर्सिंग ऑफिसर है, गवर्नमेंट नर्सिंग ऑफिसर, जिसने बीएससी नर्सिंग एमएससी नर्सिंग कर रखी है और उसने अपनी पूरी साठ साल की सेवा पूरी कर ली, राजकीय सेवा, सरकारी सेवा, सरकारी जॉब, अब वो फ्री हो चुका है, सेवा से निवृत्त हो चुके हैं, तो उनको, उनके लिए वैकेंसी रहने वाली है, है ना। मैं आपको बता दूं, सेवानिवृत्त यानी पुनः नियुक्ति, ये देखिए इसमें पुनः नियुक्ति के माध्यम से आपको इसमें नियुक्ति दी जाएगी। पुनः नियुक्ति पर नियुक्ति अवधि निर्धारित समेकित पारिश्रमिक पर एक वर्ष अथवा नियमित कार्मिक उपलब्ध होने तक पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करने तक जो भी पहले हो तक के लिए होगी। मतलब यह है या तो आपकी ये सेवा एक साल के लिए है या फिर जब तक कर्म, परमानेंट कर्मचारी नहीं आ जाते हैं, मतलब परमानेंट जो ये nursing tutor की वैकेंसी नहीं आ जाती। आपको पता होगा राजस्थान में लंबे समय से nursing tutor की वैकेंसी नहीं आई है। nursing tutor मतलब नर्सिंग टीचर, ठीक है, जो नर्सिंग अभ्यर्थियों को पढ़ाए सरकारी अपने कॉलेजों में, सरकारी यूनिवर्सिटी जो अपनी होती है उनमें। बाकी प्राइवेट कॉलेजों में तो प्राइवेट लग जाते हैं इजीली, आपको पता होगा, लेकिन गवर्नमेंट nursing tutor की वैकेंसी अभी नहीं आई है। तो जब भी गवर्नमेंट nursing tutor की वैकेंसी आएगी तब इनको परमानेंट स्टाफ मिल जाएगा, तो इनको हटा देंगे, या फिर एक साल की आपकी सेवा रहेगी, लेकिन पुनर्नियुक्ति के माध्यम से सेवानिवृत्त कार्मिकों को ही इसमें जो है लगाया जाएगा। इसका मतलब यह है जो अभ्यर्थी ने बीएससी नर्सिंग कर रखी है और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग कर रखी है या एमएससी नर्सिंग कर रखी है, ठीक है, उसके पास चाहे एक साल का हो, दो साल का हो, तीन साल का अनुभव हो, तब भी उसको इसमें नहीं लिया जाएगा। ध्यान रखना, इसमें सिर्फ उन्हीं को लिया जाएगा दोस्तों जो पहले गवर्नमेंट नर्सिंग ऑफिसर था किसी सरकारी अस्पताल में और अपनी साठ साल की सेवा पूरी कर चुका हो और सेवा से निवृत्त हो चुका हो, रिटायरमेंट हो चुका हो, तो ये वैकेंसी रहने वाली है री अपॉइंटमेंट के ऊपर आफ्टर रिटायरमेंट, ठीक है, री अपॉइंटमेंट किया जाएगा, पुनर्नियुक्ति आपकी की जाएगी आफ्टर रिटायरमेंट के। इसमें मैं आपको नीचे लेके चलता हूँ, फिर आपको रूल्स रेगुलेशन बता दूंगा। आपने ये देखिए, ये जो कर्मचारी सेवानिवृत्त हो चुका हो, फ्री हो चुका हो, तो उनके लिए ये आवेदन प्रारूप भी हमने उपलब्ध करवा दिया है। ये आवेदन प्रारूप आपको भर के ले जाना पड़ेगा, है ना, जिला केकड़ी में। तो जो जो जाना चाहता हो चले जाना, हमारे टेलीग्राम से ये आवेदन प्राप्त कर लेना। इसमें देखिए मैं आपको बता दूं, राजस्थान में सरकारी सेवानिवृत्ति की आयु के बाद अलग अलग पदों के लिए ये एक्स्ट्रा चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, वीडियो को एंड तक देखना। यदि आपके काम की वैकेंसी नहीं है तब भी वीडियो को एंड तक देखिए, कम से कम आपका जानकारी तो लो, ठीक है। नर्सिंग कर रखी है भैया तो कभी ना कभी तो आप सरकारी होंगे, तो सरकारी होंगे तो कम से कम जानकारी आपके लिए लेना जरूरी है। जो भी जानकारी हम लाते हैं रिसर्च करके वो फालतू नहीं होती। राजस्थान में सरकारी सेवानिवृत्ति के बाद अलग अलग पदों के लिए अलग अलग यहाँ पर आपको पोस्टिंग दी जा सकती है, ठीक है। मान लीजिए साठ साल की आयु है आपकी, साठ साल की आयु में आपको यहाँ पर रिटायरमेंट आपका हो गया, ठीक है। तो साठ साल के बाद भी जो है इसमें आपको पुनर्नियुक्ति मिल सकती है। ये देखिए, पुनर्नियुक्ति सेवाएं किसी भी दशा में पैंसठ वर्ष की आयु से अधिक नहीं होगी। मतलब साठ साल आपने पूरा कर लिए, अब यहाँ पर आप अधिकतम पाँच साल और काम कर सकते हो संविदा पर, पुनर्नियुक्ति आपको मिल सकती है, लेकिन वो आपको संविदा पर काम करना पड़ेगा समेकित वेतन पे, मतलब या तो आपको साप्ताहिक वेतन मिलेगा या फिर आपको जो है पूरा मासिक वेतन आपको मिलेगा, है ना, समेकित वेतन उससे कहते हैं। संविदा पर पुनर्नियुक्ति कार्मिक एक वर्ष में बारह दिवस के वैज्ञानिक वेतनिक आकस्मिक अवकाश के हकदार होंगे। वे राजस्थान सेवा नियमों के अधीन उपार्जित अवकाश या किसी भी अन्य प्रकार के अवकाश के हकदार नहीं होंगे। एक यूट्यूबर से मैंने देखी थी उसकी वीडियो, वो बता रहे थे कि भैया ये जो वैकेंसी निकली है इसमें डेपुटेशन में लगाया जाएगा, मतलब कोई नर्सिंग ऑफिसर है काम कर रहा है सरकारी, तो उस यदि वो चाहे तो इसमें आ सकता है। भैया वो इसमें क्यों आएगा तीस हज़ार में जब उसको उधर सत्तर हज़ार मिल रही हो तो। ये डेपुटेशन वाली वाली वैकेंसी नहीं है, ये वैकेंसी यहाँ रहने वाली है री अपॉइंटमेंट आफ्टर रिटायरमेंट वाली वैकेंसी, मतलब सेवानिवृत्त कर्मचारियों को इसमें लगाया जाएगा पुनः नियुक्ति पर, है ना। अपने नियम भी होते हैं सरकार के अंदर, ये पीडीएफ में मैंने सारे नियम समझाए, आप चाहो तो देख लेना। ये देखिए, पुनर्नियुक्ति का मतलब होता है किसी भी कर्मचारी को, सरकारी कर्मचारी को फिर से नियुक्त करना। राजस्थान में सेवानिवृत्त कर्मचारियों को संविदा के आधार पर पुनर्नियुक्ति दी जा सकती है। इस संबंध में कुछ खास बातें इनको ध्यान रखनी पड़ती है, ठीक है। ये देखिए बारह दिन की इनको छुट्टी मिलती है एक साल में, ओके। और यदि अनुपस्थित रहती है, रहते हैं ये लोग तो मासिक वेतन का एक बटा तीसवां हिस्सा काटा जाता है। ये पूरी मैंने गूगल से सर्चिंग की है और ये सभी लाइनें आप इस वैकेंसी में भी देख लेना, ये पढ़ लेना अच्छी तरह से, ये है ना, ये समेकित पारिश्रमिक हमको वेतन मिलता है, ठीक है। तो ये ठीक है, अच्छी बात है, अच्छी चीज़ है ये। कोई रिटायरमेंट हो गया, अब वो क्या करे बेचारा, है ना, तो वो उसको पास ही फिर उनको एक मौका मिलता है पाँच साल के लिए उनको यहाँ पर जो है मिल जाती है। तो ये देखिए, अब इसमें देखिए मैं आपको बता देता हूँ पुनर्नियुक्ति पर नियुक्त, ये देखिए ये वैकेंसी में जो जो अप्लाई करना चाहता है रिटायरमेंट नर्सिंग ऑफिसर, है ना, तो वो कर देना। इसमें कुछ शर्तें दी गई है, मैं उसको पढ़ के सुना देता हूँ। पुनर्नियुक्ति पर नियुक्त क्रम कार्मिक विभाग के द्वारा निर्धारित नियम अनुसार आपको यहाँ पर सैलरी मानदेय देय होगा। समेकित परिश्रमिक, ये देखिए मैंने बताया था ना, समेकित परिश्रमिक पर पुनर्नियुक्त कार्मिक एक वर्ष में बारह दिवस वैतनिक आकस्मिक अवकाश के हकदार होंगे, यानी एक साल में उनको बारह छुट्टियाँ मिलेगी। वे राजस्थान सेवा नियम उन्नीस सौ इक्यावन के अधीन उपार्जित अवकाश या किसी भी अन्य प्रकार के अवकाश के हकदार नहीं होंगे, मतलब कोई भी छुट्टियाँ उनको नहीं मिलने वाली। बिना अवकाश के प्रत्येक दिवस की अनुपस्थिति के लिए उनका एक बटा तीस भाग काटा जाएगा। ये देखिए जो जो शर्तें मैंने आपको बताई वो मैंने पहले ही बता दी, और ये देखिए अब इसमें वैकेंसी में भी यही बताई गई है। राजकीय कार्य से यात्रा करने पर यात्रा भत्ता समेकित परिश्रमिक के आधार पर विद्वान यात्रा भत्ता नियमों के अधीन प्रयोग के अनुसार अनुज्ञेय होगा। पुनर्नियुक्ति की किसी भी शर्त के भंग करने पर पंद्रह दिवस का पूर्व नोटिस देकर आपको यहाँ पर हटाया जा सकता है। राजकीय हित में पुनर्नियुक्ति अवधि में एक वर्ष में पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करने तक जो भी पहले हो तक अभिवृद्धि आपसी सहमति से की जा सकती है, ठीक है। और इसमें देखिए, इसमें पुनर्नियुक्ति के दौरान दूरभाष, मोबाइल, इंटरनेट व्याख्या पुनर्भरण अनुज्ञा नहीं होगा और पुनर्नियुक्ति अवधि के दौरान कोई चिकित्सा व्यय पुनर्भरण अनुज्ञा नहीं होगा, ठीक है। और इन पदों में कमी की जा सकती है, वृद्धि की जा सकती है। विज्ञापित पदों में यदि ज़्यादा आवेदन प्राप्त होते हैं तो बीएससी नर्सिंग और एमएससी नर्सिंग में से एमएससी नर्सिंग वालों को प्रायोरिटी दी जाएगी, ठीक है। मतलब जो समकक्ष योग्यताधारी यानी उच्च योग्यताधारी वालों को यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी। और इसमें देखिए जो जो अप्लाई करना चाहता हो, जो जो इच्छुक हो गवर्नमेंट नर्सिंग रिटायर ऑफिसर, तो वो जाना चाहता हो तो दस तारीख के पहले पहले अपना डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे जमा करा देना। इसलिए ये वैकेंसी है। मैं वीडियो नहीं बनाना चाहता था, लेकिन कुछ यूट्यूबर्स यहाँ आपको भ्रमित कर रहे हैं कि भैया वैकेंसी आ गई है, वैकेंसी आ गई है राजस्थान में, तो वैकेंसी नहीं आई है nursing tutor की। ये संविदा की वैकेंसी है और ये वैकेंसी आपकी जो रहने वाली है ये पुनर्नियुक्ति पर रहेगी, यानी पुनर्नियुक्ति की जाएगी किसकी, सेवानिवृत्त कर्मचारियों की, सरकारी जो सेवानिवृत्त नर्सिंग ऑफिसर है, है ना, और बाकी जो दूसरे वाले हैं उनकी नहीं होगी। तो ये थी वीडियो, धन्यवाद अभी के लिए इतना ही। शेयर कीजिएगा और जो भी आपके सवाल हो जवाब हो तो आप कमेंट करके जो है हमसे इसमें पूछ सकते हो दोस्तों। ये चीज़ें थी, धन्यवाद।